दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके YouTube चैनल पे। इस वीडियो के अंदर आज आपसे बात करूंगा आज के दिन के तीसरे टी टेन मैच के बारे में, जो खेला जाएगा GRI vs BJA के बीच में। तो दोस्तों, मैच जो है काफ़ी शानदार है इन्वेस्टमेंट पर्पज से, और ये जो मैच है ना, इस सीजन के ग्रुप बी का आठवां मैच होने वाला है। एक तरफ अगर आपसे बात करता हूँ जीआरआई टीम के बारे में, तो इस टीम ने इस सीजन के अंदर एक मैच खेला है, जहां पे वो वाला मैच ही वॉन कर गई है। वहीं दूसरी तरफ अगर आपसे बात करूं BGA टीम के बारे में, तो इस टीम ने इस सीजन के अंदर दो मैच खेले हैं, जहां पे एक मैच ये वॉन कर गई है और एक मैच ये हार गई है। दोनों ही टीमें काफ़ी तगड़ी टीमें हैं, दोनों ही टीमों के पास आपको काफ़ी तगड़े प्लेयर्स देखने को मिलेंगे। लेकिन जब मैं दोनों ही टीमों के लास्ट मैच के रिकॉर्ड देख रहा था और लास्ट सीजन के रिकॉर्ड लिख रहा था, तो मेरे सामने एक चीज़ क्लियर हो गई थी कि यहाँ पे जो जीआरआई की टीम है ना, वो थोड़ी सी बेहतर टीम है एज कंपेयर टू BGA। तो हम जो यहाँ पे टीम का कॉम्बिनेशन बनाएंगे वो यहाँ पे छः पाँच का बनाएंगे, और हम जो यहाँ पे टीम बनाएंगे वो जीआरआई के फेवर में बनाएंगे। इसी के साथ साथ वीडियो के अंदर मैं आपको दोनों ही टीमों के हर एक प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर बताऊंगा, साथ ही साथ उन बॉलर्स के बारे में बताऊंगा जो कि इस मैच में आपको कंफर्म अपने स्पेल के दो ओवर डालते हुए दिख जाएंगे। तो अगर आप लोग एक बेहतरीन स्मॉल लीग की टीम को क्रिएट करना चाहते हो ना, तो वीडियो को आप लोग शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, उससे पहले आप लोगों से एक मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप में से मेरे काफ़ी सारे भाई ऐसे होंगे जो इस चैनल की वीडियो को पहली बार वॉच कर रहे होंगे, तो यार आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और सब्सक्राइब करते टाइम इस घंटी वाले आइकन को आप लोग जरूर दबा दीजिएगा। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक करके ना मेरा मोटिवेशन आप लोग जरूर बढ़ाइएगा। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट काम आपको क्या करना है, आप लोगों को टेलीग्राम से जुड़ जाना है। क्यों आप लोगों को टेलीग्राम से जुड़ना है? देखो, इस मैच की जो भी टॉस रिपोर्ट होगी, जो भी प्लेइंग इलेवन होगी, या फिर जिस टीम से मैं खुद खेलूंगा, वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। कैसे आप लोग जुड़ोगे, आपको क्या करना है, इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन खोलना है। डिस्क्रिप्शन में जो सबसे ऊपर के आपको दो लिंक देखने को मिलेंगे ना, इन्हीं लिंक पे क्लिक करके आपको जुड़ना है। याद रखना, सर्च करके मत जाना। अगर आप लोग सर्च करके जाओगे तो आप किसी गलत चैनल पे ज्वाइन हो जाओगे। तो डिस्क्रिप्शन में जो ऊपर के ये दो लिंक मैंने दिए हुए ना, इनमें से किसी पे भी क्लिक करके आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो सकते हो और हमारी फैमिली का हिस्सा बन सकते हो। दोस्तों, यहाँ से हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं, तो यहाँ से आप लोग वीडियो का एक भी पार्ट स्किप मत करिएगा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन के बारे में, जहां पे आपको चार इंपॉर्टेंट खिलाड़ी देखने को मिलेंगे। सबसे पहले है जी ली टाइजर, जो कि आपको टीम के लिए विकेट कीपिंग के साथ साथ पांचवें डाउन पे बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे। इस सीजन के अंदर जो एक मैच इन्होंने खेला है उसमें इन्होंने सोलह रन बना रखे हैं। ठीक ठाक से प्लेयर हैं, लेकिन बैटिंग बहुत नीचे करने आते हैं, इसी वजह से फिलहाल मैं अपनी स्मॉल लीग की टीम में जी ली टाइजर को ट्राई नहीं करूंगा। उसके बाद यहाँ पे जो अगले खिलाड़ी है वो है यहाँ पे उस्मान हैदर, जो कि आपको टीम के लिए विकेट कीपिंग के साथ साथ ओपनिंग करते हुए दिख जाएँगे। काफ़ी तगड़े बैट्समैन है। दो मैच इस सीजन के अंदर इन्होंने खेले हैं जहां पे इन्होंने 24 रन बना रखे हैं। वहीं अगर आप इनका 2021 का रिकॉर्ड देखोगे, 2021 में ना 11 टी ट्वेंटी मैच इन्होंने खेले थे जहां पे 286 इन्होंने रन बनाए थे। तो काफ़ी तगड़े यहाँ पे बैट्समैन है, विकेट कीपिंग भी दे रहे हैं, साथ ही साथ ओपनिंग भी दे रहे हैं। तो मेरे हिसाब से ये आपके लिए बेस्ट पिक रहेंगे, तो इनको ट्राई करेंगे। उसके बाद यहाँ पे मोहम्मद वाहिद अंजुम की बात करता हूँ, ये आपको ना टीम के लिए ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। लास्ट वाले मैच में ये बंदा 16 रन बना के गया था, अच्छी बैटिंग कर रहा था लास्ट वाले मैच में। अगर आप इसका 2021 का रिकॉर्ड देखोगे तो 11 मैच में 227 रन इसने ऑलरेडी अपने करियर में बना रखे हैं। ये इनके मैं 2021 का आपको रिकॉर्ड बता रहा हूँ। तो आप चाहें तो यू हैदर को ड्रॉप करके डब्लू अंजुम को ले सकते हैं, तो आपके ऊपर है, आप जिसको लेना चाहें उसको ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हैं जेसन मार्टिन, जो कि आपको टीम के लिए वन डाउन पे बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे। लास्ट वाले मैच में नौ रन यहाँ पे इन्होंने बनाए थे, अच्छे प्लेयर हैं। लास्ट सीजन का रिकॉर्ड मैं कहूँगा कि इनका आपको डिसेंट सा देखने को मिलेगा। तो जे मार्टिन को ग्रैंड लीग में ट्राई करिएगा, स्मॉल लीग में लेने की ज़रूरत नहीं है। बात करते हैं बैटिंग सेक्शन में, सबसे पहले है मोहम्मद अफजल। लास्ट दो मैचेस से टीम इनको बैटिंग नहीं करा रही है, पांचवें डाउन पे बैटिंग करने आते हैं और इनका बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे है, इसी वजह से हम इनको अपनी स्मॉल लीग की टीम में ट्राई नहीं करेंगे। डेविड हॉपर की बात करूँ, टीम के लिए चौथे डाउन पे आपको बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे। इसी के साथ साथ एक ओवर की आपको बॉलिंग डालते हुए दिख जाएंगे। लास्ट वाले मैच में अट्ठारह रन यहाँ पे हॉपर ने बनाए थे और इनको एक ओवर की बॉलिंग करवाई गई थी, लेकिन इनको विकेट नहीं मिली थी। तो आप चाहें तो हॉपर को ड्रॉप करके किसी अदर प्लेयर को ले सकते हैं, लेकिन हॉपर मेरे हिसाब से अच्छे ऑलराउंडर हैं, इसी वजह से मैं इनको अपनी टीम में पिक करके चलूंगा। उसके बाद यहाँ पे जो अगले खिलाड़ी है वो है यहाँ पे मोहम्मद कुमार इजाज़, जो कि टीम के लिए आपको तीसरे डाउन पे बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे। दो मैच इस सीजन के अंदर इजाज़ ने खेले हैं जहां पे इन्होंने 27 रन बना रखे हैं। अगर आप बिल्कुल सेफ टीम के साथ जाना चाहती हो तो आप अपनी टीम में ना क्या कर सकते हो कि डी वैलन को छोड़ के ना इजाज़ को अपनी टीम में ले सकते हो। वैलन के बारे वैलन के बारे में आगे मैं आपको बताऊंगा कि मैंने इनको अपनी टीम में क्यों लिया, लेकिन इजाज़ एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि रेगुलर टीम के लिए परफॉर्मेंस देते ही देते हैं। मतलब ये लगा लो कि इनका अगर आप टी ट्वेंटी करियर देखोगे 127 मैचेस का इनके पास एक्सपीरियंस है, जहां पे 2170 इन्होंने रन बना रखे हैं। तो इनके पास एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, तो आप चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो। लेकिन मैं यहाँ डी वैलन के साथ गया हूँ। रीज़न, डी वैलन करते हैं टीम के लिए ओपनिंग और साथ ही साथ ना ये आपको पार्ट टाइम बॉलिंग भी करते हुए दिख जाएंगे। लास्ट वाले मैच में बॉलिंग नहीं करी थी, लेकिन बॉलिंग करते हैं। 2021 में 12 मैच इन्होंने खेले थे टी ट्वेंटी के, जहां पे दो सौ अट्ठासी रन इन्होंने बनाए थे। तो डी वैलन की रिसेंट फॉर्म अच्छी है, तो क्यों इजाज के पास एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है। तो इन दोनों प्लेयरों में से जिसको लेना चाहो उसको ले सकते हो। मैं वैलन के साथ जा रहा हूं क्योंकि मैं थोड़ा बहुत अपनी टीम में रिस्क लेना पसंद करता हूं। बाकी आप चाहें तो इजाज को ले सकते हैं। बाकी डैनियल ली मेजर को अपनी टीम में ट्राई नहीं करेंगे।
सूफियान सलीम को पिक करेंगे। ऑब्वियस सी बात है, एक ही हमारे डिफ़ॉल्ट पिक है, अगर आप इनको अपनी टीम में ले रहे हैं तो वाइस कैप्टन ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि कैप्टनसी की तो एक डिफ़ॉल्ट पिक है जिनको हमें कैप्टन बनाना है। दो मैच इस सीजन के अंदर खेले हैं जहां पे 71 इन्होंने रन बना रखे हैं और दो विकेट ले रखे हैं। ट्राई करेंगे तो वाइस कैप्टन बना के चलेंगे। उसके बाद यहाँ पे अयाज भाटी की बात करूँ, टीम के लिए चौथे राउंड पर आपको बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे। दो मैच इनको टीम ने खिलाए हैं, लेकिन बैटिंग में कोई खास प्रदर्शन नहीं दिया है, तो इनको ट्राई करने की आपको ज़रूरत नहीं है। आ जाते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में ना आपके पास पांच इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, जिसमें से चार खिलाड़ी तो आपको लेके ही चलने हैं। सबसे पहले ल्यूक ली टाइजर को पिक करेंगे, अपनी टीम के हाईएस्ट रन स्कोरर, अपनी टीम के हाईएस्ट विकेट टेकर, और एक ही मैच में पचास रन भी इन्होंने बनाए थे और चार विकेट भी ली थी, तो अलग ही लेवल के ये परफॉर्मर हैं। आपका सामने वाला जो भी ओपोनेंट होगा वो टाइजर को कैप्टन लाएगा, तो आप भी इनको कैप्टन बना के चलिएगा। उसके बाद यहाँ पे एडम मार्टल की बात करूँ, टीम के लिए आपको दूसरे राउंड पे बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे। इसी के साथ साथ एक ओवर की आपको बॉलिंग डालते हुए दिख जाएंगे। लास्ट वाले मैच में दूसरे राउंड पे बैटिंग करने आए, दो रन बना के गए, बॉलिंग में इनसे एक ओवर करवाया गया, लेकिन इनको विकेट नहीं मिली। लेकिन इनका पहले का रिकॉर्ड अच्छा है, इसी वजह से अगर आप किसी ऐसे प्लेटफॉर्म पे खेल रहे हैं जहां पे आप पांच ऑलराउंडर ले सकते हैं, तो वहां पे आप क्या करिएगा कि बैटिंग सेक्शन में ना डी वेलन को छोड़ के अपनी टीम में ए मार्टल को ट्राई कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे ना क्यू इजाज और यहाँ पे डी वेलन से काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन ऑप्शन है एडम मार्टल। तो ये चीज़ ध्यान रखना, आप अपनी टीम में पांचवा ऑलराउंडर ले लेना अगर आप किसी ऐसे प्लेटफॉर्म पे खेल रहे हो जहाँ पे आपको पांच ऑलराउंडर लेने की अनुमति दी गई है। उसके बाद यहाँ पे डब्ल्यू अब्बास को पिक करेंगे, बहुत ही अच्छे बॉलर है, दो मैचेस में दो विकेट लेके गए हैं, लगातार टीम के लिए दो ओवर कर रहे हैं, इनको पिक करेंगे। जॉर्डन मार्टल को पिक करेंगे, एक ही मैच में इन्होंने नौ रन भी बनाए थे टीम के लिए और इसी के साथ साथ एक विकेट भी लेके गए थे। हर मैच में टीम के लिए आपको दो ओवर की बॉलिंग देंगे और तीसरे राउंड पे बैटिंग देंगे, तो जे मार्टल को पिक करिएगा। एम इमरान की बात करता हूँ, टीम ने इनको लास्ट वाले मैच में एक ओवर करवाया गया था, लेकिन खास प्रदर्शन रहा नहीं था उस वाले ओवर में भी, तो इनको ट्राई करने की ज़रूरत नहीं है। एम उस्मान आरिफ को पिक करेंगे, विकेट टेकर बॉलर हैं और साथ ही साथ आपको दूसरे राउंड पे बैटिंग भी दे देंगे। आ, हर मैच में दो ओवर की बॉलिंग भी दे देंगे, दो मैच में तीन विकेट यहाँ पे ये लेके जा चुके हैं, तो उस्मान आरिफ को पिक करेंगे। बॉलिंग सेक्शन में आपके पास ज़्यादा चॉइसेस नहीं है, गिने चुने तीन इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं जिनको पिक करेंगे। जेड अशरफ को हम ट्राई नहीं करेंगे, टीम इनको लगातार दो मैचेस से दो दो ओवर करवा रही है, लेकिन ये विकेट लेने में कामयाब नहीं हो रहे हैं। इनका अगर आप पहले का रिकॉर्ड देखोगे तो 2021 में 11 मैच इन्होंने खेले थे टी ट्वेंटी के, जहां पे 210 इन्होंने रन बनाई थी और आठ विकेट ली थी। तो 2021 का रिकॉर्ड बहुत शानदार है, तो ग्रैंड लीग की टीम में आप ज़रूर ट्राई करिएगा। स्मॉल लीग में चाहें तो फिलहाल आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ल्यूक बिचड़ को लेके चलेंगे, एक मैच इस सीजन के अंदर बिचड़ ने खेला है जहां पे ये दो विकेट लेके गए हैं, अच्छे बॉलर हैं, इनको पिक करेंगे। आर थॉमसन और डी मुलन में से किसी भी खिलाड़ी को ट्राई नहीं करेंगे। ए वैकफोर्ड को पिक करके चलेंगे, सिंपल सा रीज़न है, लास्ट वाले मैच में थोड़े से मेरे हिसाब से लकी रहे थे, जहाँ पे इनको दो विकेट मिल गई थी। बाकी आप चाहें तो वैकफोर्ड को ड्रॉप करके जेड अशरफ को ले सकते हैं, क्योंकि जेड अशरफ क्या है कि मिडल ऑर्डर के अंदर आपको अच्छी खासी बैटिंग भी करते हुए दिख जाएंगे। लेकिन वैकफोर्ड का लास्ट वाला मैच थोड़ा सा लकी रहा था, जिसकी वजह से इनको लास्ट वाले मैच में विकेट मिल गई थी। तो ये एक चेंज आप कर सकते हैं। उसके बाद फ़ारूक रसूल को पिक करेंगे। लास्ट वाले मैच में ही बंदा तीन विकेट लेके चला गया था और बॉलर भी बहुत तगड़ा है। इवन इसका पहले का रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है। लास्ट वाले मैच में काफ़ी सारे यूट्यूबर्स ने इनको अपनी टीम में ड्रॉप करा था, लेकिन मैं आपको हर वीडियो में यही बोल रहा था, मतलब अभी भी अभी तक जितनी मैंने BGA की वीडियो बनाई है उनमें बोल रहा था कि Farooq Rasool wicket taker bowler है, ऐसा बॉलर है कि एक मैच में नहीं चलेगा तो अगले मैच में अच्छी परफॉर्मेंस देगा। तो अच्छी परफॉर्मेंस इसने दी और हमें यहाँ पे दोनों मैचेस में इसने विन करवाया। उसके बाद यहाँ पे खुर्रम शहजाद की बात करूँ, ठीक ठाक से प्लेयर है, भले ही सपना इलेवन ने इनको बॉलिंग सेक्शन में दे रखा है, लेकिन BGA की टीम इनसे बॉलिंग नहीं करवा रही है तो इनको ट्राई नहीं करेंगे। और ईशान उल्ला लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे। तो हर एक प्लेयर के बारे में मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया है। दोस्तों अब आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देख सकते हो। देखो यहाँ पे ना विकेट कीपिंग सेक्शन के तीन प्लेयरों का रिकॉर्ड मैंने लिखा हुआ है, सॉरी चार प्लेयरों का रिकॉर्ड लिखा हुआ है। और यहाँ पे ना मैंने इनके इस सीजन का तो रिकॉर्ड लिखा हुआ है, साथ ही साथ इनका बैटिंग ऑर्डर लिखा हुआ है और 2021 में चाहे इन्होंने टी टेन खेला हो, टी ट्वेंटी खेला हो, उसका भी रिकॉर्ड लिख रखा है। तो इन सारे रिकॉर्ड्स का ना आप स्क्रीनशॉट लेके रखिएगा, क्योंकि ये जो रिकॉर्ड्स है ना ये आपको बाद में टीम बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प कर देंगे। दोस्तों अब यहाँ पे हम लोग अपनी स्मॉल लीग की फाइनल टीम देख लेते हैं। ये मेरी टीम बनती है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करूँ तो ल्यूक ली टाइजर को कैप्टन बनाएंगे और सूफियान सलीम को वाइस कैप्टन बनाएंगे। बिल्कुल सिंपल सा ऑप्शन है, कोई यहाँ पे आपको अपना दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। बाकी अगर आप थोड़ा सा डिफरेंशियल जाना चाहते हो, मतलब फोर मेंबर मिनी जीएल वगैरह खेल रही हो, तो आप लोग अपनी टीम में ना उस्मान आरिफ को भी कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, या फिर अपनी टीम में आप लोग यहाँ पे जे मार्टल को भी कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। तो ऑप्शन बहुत सारे हैं, लेकिन इन दोनों प्लेयरों को आप ग्रैंड लीग में ही कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करिएगा। बाकी स्मॉल लीग में यहाँ पे टाइजर और सलीम बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। तो I hope आपको यहाँ पे वीडियो समझ में आई होगी, वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को लगता है वीडियो थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव थी तो वीडियो को लाइक करिएगा। टेलीग्राम से आप लोग अभी तक नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम से भी जुड़ जाइएगा। चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you so much.